नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पंजाब के जालंधर में दिल्ली जम्मू नेशनल हाईवे एनएच 44 के बाद किसानों ने रेलवे ट्रैक भी अनिश्चित काल के लिए जाम कर दिया है। गन्ने का रेट बढ़ाने की मांग को लेकर किसान प्रदर्शन कर रहे हैं। उन्होंने लुधियाना की तरफ जाते वक्त पीएपी चौक से कुछ दूरी पर धन्नोवाली फाटक के पास ही रेलवे ट्रैक और नेशनल हाईवे को बंद किया है। इससे लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। रेलवे ट्रैक बंद होते ही शताब्दी एक्सप्रेस को कपूरथला के फागवाड़ा में रोक दिया था। यह प्रदर्शन जालंधर कैंट स्टेशन के पास हो रहा है, इसलिए आम्रपाली एक्सप्रेस को जालंधर सिटी स्टेशन पर रोका गया, जिसके बाद उसे लोहिया खास वाले रूट से निकलवाया गया। रेलवे के मुताबिक इस ट्रैक से रोजाना 24 घंटे में 120 ट्रेनों की आवाजाही प्रभावित होगी। इससे हजारों की संख्या में यात्रियों को भी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। जालंधर जालंधर कैंट रेलवे स्टेशन से ट्रैक पकड़ने वाले यात्रियों को फगवाड़ा और लुधियाना से ट्रेन पकड़नी पड़ रही है। वहीं अमृतसर के यात्रियों को भी फगवाड़ा और लुधियाना ट्रेन पकड़ने के लिए जाना पड़ेगा। गुरुवार को सुबह किसानों द्वारा रेलवे ट्रैक जाम किए जाने तक 40 ट्रेनें निकल चुकी थी। शाम तक करीब 112 कुल ट्रेनें प्रभावित हुई, जिसमें अगले तीन दिन तक लुधियाना, जालंधर और अमृतसर आने वाली कुल करीब चौपन ट्रेनें कैंसिल हो गई। वहीं बुधवार को सीएम भगवंत मान के किसानों को हाईवे जाम कर लोगों को परेशान न करने की दो टुक नसीहत दी थी। हालांकि जालंधर पुलिस बैरिकेडिंग करने के बावजूद किसानों को रोक नहीं पाई।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।